अब क्या होगा आप लोगा अगर आप लोग के पास आप हो CVSC बोर्ड में और आप थे क्लास 10th और 12th के चूड़न आप सभी जानते हैं आजकल के महौल की वज़े से क्या हो चुका है आपके पेपर्स हो चुके हैं पोस्पोन लेकिन साथ में लिखा वा था कि 31 मार्च के प्रेस रिलीस किया था हमारे पास यह प्रेस रिलीस है और उसके अंदर उन्हें ने एक बहुत ही अच्छी इंपॉड़न बात कही है जो कि मैं वीडियो में आपको पतायता हूँ ठीजी सबसे पहली बात तो कौन से कौन से हमारे पेपर रहते हैं वो उनकी एक बाद डिसक को यानि 20 मार्च को था आपका कंप्यूटर साइंस का पेपर कंप्यूटर साइंस के लो आईटी के लो यह की बात है दूसरा था 12 का 12 में आप एक चीज़ समझीए कि जिनके पास PCB थी उनके कंप्लीट हो चुके कब हो गए थे 14 मार्च को ही कंप्लीट हो गए थे जिन हमान्टीज में भी दो प्रकार के लोग थे एक थे मैच वाले एक नौन मैच वाले लगबग लगबग सभी हमान्टीज वालों का भी 17 मार्च तक हम एजूम कर रहे हैं कि उनके पास थी मैच उनकी भी पेपर खतम हो गए थे बच्चा कौन बच्चे बिचारे कॉमर्स के स् के एक पेपर बचाता आफ सभी जानते हैं वह कि साफिए का वी यहसाब से सब चौूरार हो रहा है पोस्पॉन श्रीजा चलते हैं जो कि आप मेरे साथ देखोगे तो आपको समझाएगा कि reschedule यह fourth point है reschedule dates will be communicated by the board to all its stakeholders by 31st March after यह बहुत important line है यह ध्यान से देखिए after reassessment of the situation इसका मतलब क्या है अगर आपके देश के अंदर जो यह हो रहे हैं हालात मैं उसका नाम नहीं लूँगा उस शब्द गा क्योंकि मेरी वीडियो जाएगी demonetize अगर आपके यहाँ पे जो हालात हैं वो अगर और बिगड़ते हैं तो आप यह समझेए कि direct 31 March के बाद अपरैल में paper होने मुश्किल है जो कि हम भगवान से दुआ करेंगा है कि हालात ना बिगड़ें अगर आपके ऐसा होता है तो 31 March को हो सकता है CBSC आपको यह बता these are just speculations यह आपको याद रखनी है बात this is just informative वीडियो यह हम बतानी रहे कि CBSC ऐसा करेगी हम कह रहे हैं ऐसी possibility है कि आपका जो paper है 31 March को जो press release आएगा उसमें यह कह सके कि after further assessment of the situation या अगर वो कह सके कि due to these situation we are not holding the actual examinations अब in the April month हो सकता आपके papers और ज़्यदा डिले हो जाए तो आपको यह बात समझनी है कि आपके साथ यह हो सकता है कि अगर आपके हलात सही रहे अगर आपके हलात होगा stabilize जो की देखना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है तो उस cases में आपका 31 March को direct date आजएगी परंतो अगर आपके हालात नहीं हो stabilize तो हो सकता है कि आपको एक महिना और तक wait करना पड़ सकता है तो यह बहुत बड़ी important information थे जो सभी को जानने बहुत जूरी है इसके साथ हमें वीडियो खतम करता है अगर आपके वीडियो अच्छे लगे यार प्लीज फैलाओ जो आपके दूस कॉमर्स के student है जिनका BST का पेपर था यार बहुत ही अच्छे पेपर जा रहे होंगे बच्चों के इसके साथ हमें वीडियो करते है खतम प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और एक चीज आद रखिए यह जो हालात से related वीडियो है मैं again उसका श आपक्षनमा जय हंद